Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन जुलाई ट्वेंटी टू, इन चार दिनों में आपको चारों सब्जेक्ट का फाइनल रिवीजन करना है। यानी थर्टीन जुलाई को बॉटनी, फोर्टीन जुलाई को जूलॉजी, फिफ्टींथ जुलाई को केमिस्ट्री और सिक्सटीन जुलाई को फिजिक्स का फाइनल रिवीजन करें। इसमें आप बायोलॉजी और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की सरसरी तौर पर रीडिंग करें ताकि आपको माइंड में सब कुछ याद आ सके, और फिजिक्स व फिजिकल केमिस्ट्री के फॉर्मूलाज को रिवाइज करें जो आपने अलग से लिख रखे होंगे। थर्टीन जुलाई से पहले आपके पास जो भी समय है उसमें आप टेस्ट प्रैक्टिस अवश्य करें। एक बार सारे प्रीवियस ईयर के पेपर्स को रिवाइज कर लें। ओएमआर सीट फिल करने की प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करें। इन दिनों में कम से कम फाइव फुल सिलेबस टेस्ट की आप प्रैक्टिस अवश्य करें। आपने अभी ये टेस्ट सिर्फ ओएमआर और टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस के लिए ही देने हैं। ये देखने के लिए आपको ये टेस्ट नहीं देने हैं कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, क्योंकि इस टेस्ट का लेवल और एनटीए के टेस्ट का लेवल काफी डिफरेंट होगा, इसलिए आप अभी इसके मार्क्स कैलकुलेट करके पैनिक ना हो। इन टेस्ट प्रैक्टिस के दौरान आपको अपने मार्क्स कैलकुलेट नहीं करने से आपको ये फायदा होगा कि आपको बिल्कुल टेंशन नहीं होगी कि हमारे इतने मार्क्स आ रहे हैं, मेरा क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि आपको अभी बेहतर करना है। अभी आपको ये नहीं देखना कि मैं कहां पर हूं, अभी आपको बेहतर करने की कोशिश करनी है। तो ये प्रैक्टिस के लिए ही करना है, ये ओएमआर फिल की प्रैक्टिस करनी है और इसमें आपको टाइम मैनेजमेंट करना है। ये देखना है कि आपका फिजिक्स में कितना समय लग रहा है, केमिस्ट्री में कितना समय लग रहा है, बायो में कितना समय लग रहा है। अगर किसी सब्जेक्ट में ज़्यादा समय लग रहा है तो आपको उसमें सुधार करने की आवश्यकता है, उसको आप सुधारें। एग्जाम में जब आप ये प्रैक्टिस करोगे एग्जाम के लिए तो आपको सबसे पहले बायोलॉजी की, बायोलॉजी को सॉल्व करना है। ये आपका चालीस से पचास मिनट तक सॉल्व हो जाना चाहिए। केमिस्ट्री सिक्सटी मिनट्स और फिजिक्स सेवेंटी मिनट्स में सॉल्व करने की प्रैक्टिस करें। ये साथ साथ प्रैक्टिस कर लें आप। Ten minutes last OMR fill करने के लिए रखें। प्रैक्टिस के दौरान टेन मिनट्स से आपको बचा के रखने हैं। इस प्रकार से आप अपना टाइम मैनेजमेंट कर लें ओएमआर फिल के लिए। एक बात ध्यान रखने वाली ये है कि हर एक सब्जेक्ट में, हर एक सेक्शन में ए सॉरी हर एक सब्जेक्ट में सेक्शन ए और सेक्शन बी दो होंगे। सेक्शन ए में 35 क्वेश्चन हैं जो आपको कंपलसरी करने हैं और सेक्शन बी में 15 क्वेश्चन हैं जो ऑप्शनल हैं। मतलब इनमें से 10 क्वेश्चन के मार्क्स ऐड होंगे, 5 क्वेश्चन आपको छोड़ने हैं। इन 15 क्वेश्चन को आप एक बार थ्रोली रीड करें, पहले आप इनको रीड कर लें और 10 क्वेश्चन के ही रिप्लाई दें, क्योंकि अगर आपने 10 से ज्यादा क्वेश्चन के रिप्लाई दिए हैं तो पहले 10 क्वेश्चन के आंसर एक्सेप्ट किए जाएंगे। पिछले साल के कंपैरिजन में इस साल 20 मिनट्स का समय ज्यादा दिया गया है, तो इन 15 क्वेश्चन को रीड करने के बाद जिन आंसर में आप कॉन्फिडेंट हैं उन पर टिक लगा लें और फिर 10 पूरे करने के लिए कैलकुलेट कर लें। ओएमआर बड़े ही ध्यान से फिल करें, चाहे आपका समय थोड़ा फालतू ही क्यों नहीं लग जाए, क्योंकि पिछले ईयर्स में जब हमने ओएमआर रिस्पॉन्स कैप्चर में देखा है कि स्टूडेंट द्वारा अच्छी तरह गोला नहीं काटने पर उसके रिस्पॉन्स कैप्चर ही नहीं होते हैं और कभी-कभी तो इसी गलती से उनका सिलेक्शन रह जाता है और सिलेक्शन हो भी जाता है तो इस गलती का उनको एहसास जरूर होता है, क्योंकि उसके बाद एक-एक मार्क्स की इंपॉर्टेंस रहती है। एक नंबर कम होने से स्टूडेंट रैंक में काफी नीचे तक पिछड़ जाता है और ओएमआर फिल करते समय जल्दीबाजी आपको बिल्कुल करनी ही नहीं है, तो ऐसी गलती नहीं होगी। आप तसल्ली से ओएमआर फिल करें, क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट ओएमआर फिलिंग के दौरान मिस्टेक्स करते ही हैं, तो इसमें जल्दीबाजी नहीं करें। ओएमआर फिलिंग के दौरान हुई मिस्टेक के कारण अच्छी मेहनत करने वाले स्टूडेंट को भी नुकसान हो जाता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि ओएमआर की आप अभी प्रैक्टिस कर लें ताकि एग्जाम के दौरान आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अभी इस समय आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है, नई चीजें नहीं पढ़नी है, पढ़ी हुई चीजों को ही रिवाइज करना है और टेस्ट प्रैक्टिस करनी है। आप अभी रिजल्ट की परवाह नहीं करें, अपने रिजल्ट को बेहतर बनाने का प्रयास करें। आप ये सोचें कि जो अभी मैं कर रहा हूं वो बिल्कुल सही कर रहा हूं और एग्जाम में सेवनटीन्थ जुलाई 22 को मैंने बेस्ट से बेस्ट करना है। तो यही बात दिमाग में रखते हुए एग्जाम के लिए इन दिनों में प्रिपरेशन करें। और मैं आपको बता दूं कि ये जो बचे हुए दिन है ना आपके लिए, सत्रह जुलाई से पहले, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इनमें अगर आप काफी मेहनत करोगे तो आप अवश्य ही सफल होगे, आपका सपना अवश्य ही पूरा होगा। Best of luck.